नमस्कार दोस्तों, मैं उदय लाड श्री एक बार स्वागत करता हूं आप सभी का चहीते चैनल INDIAN MURGI PALAN पर वीडियो देखने वाले हर किसान भाई और मुर्गी पालक भाई का आज के वीडियो में तहे दिल से बहुत बहुत स्वागत। दोस्तों, थंबनेल देखा, टाइटल पढ़ा। हाँ दोस्तों, सामान्य मुर्गी पालक भाइयों के लिए सबसे महत्वपूर्ण वीडियो कि आप देसी मुर्गी पालन के व्यवसाय में देसी मुर्गियों के लिए फीड के तौर पर आप 100% कीजिए आटे का इस्तेमाल। यदि आप देसी मुर्गी पालन के व्यवसाय में देसी मुर्गियों के लिए फीड के तौर पर आटे का इस्तेमाल करते हो तो आपके देसी मुर्गी पालन के व्यवसाय का मुनाफा 100% होगा यहाँ पर दुगना। यह फिलहाल की है सबसे बड़ी अपडेट, यह फिलहाल का है सबसे महत्वपूर्ण वीडियो कि देसी मुर्गी पालन के व्यवसाय में देसी मुर्गियों के लिए अगर आप फीड के तौर पर आटे का इस्तेमाल करते हो तो 100% आपके देसी मुर्गी पालन के व्यवसाय का मुनाफा यहाँ पर होगा दुगना। फिर ऐसी परिस्थितियों में देसी मुर्गी पालन के व्यवसाय में देसी मुर्गियों के लिए फीड के तौर पर आटे का इस्तेमाल क्यों करना है, कब करना है, कितना करना है और किस प्रकार से करना है। क्या सच में देसी मुर्गी पालन के व्यवसाय में फीड के तौर पर देसी मुर्गियों के लिए आटे का इस्तेमाल करने से हमारे देसी मुर्गी पालन के व्यवसाय का शुद्ध मुनाफा दुगना हो सकता है? इस सवाल का सटीक जवाब जानने के लिए कृपया वीडियो शुरुआत से लेकर अंत तक देख लीजिए। वीडियो अंत तक देखते हुए यदि आप सभी को वीडियो पसंद आ जाए तो ज़रूर वीडियो को यहाँ पर एक लाइक कर दीजिए। ज़्यादा से ज़्यादा किसान भाई और मुर्गी पालक भाइयों तक वीडियो पहुँचाने के लिए ज़रूर वीडियो को यहाँ पर एक बार शेयर कर दीजिए। शेयर करने के लिए आप personal WhatsApp number, WhatsApp group, Telegram group, Facebook, Instagram, Snapchat इन सोशल मीडिया के साधनों का इस्तेमाल करते हुए ज़रूर इस वीडियो के लिंक को यहाँ पर शेयर कर दीजिए। अगर आपका सब्सक्राइब करना रहा होगा तो सभी किसान भाई और मुर्गी पालक भाइयों से हाथ जोड़कर मैं अनुरोध करता हूँ कि किसान भाइयों और मुर्गी पालक भाइयों, आप सभी को तो मैंने अपना माना है और आखिरी सांस तक आप सभी किसान भाई और मुर्गी पालक भाइयों को मैं अपना ही मानता रहूँगा। यदि आप भी मुझे अपना घर का सदस्य मानते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए इस वीडियो के दाईं तरफ निचली साइड में आ जाइए और वहां पर आने के बाद दिखाई देने वाले लाल रंग के सब्सक्राइब के निशान को टच कर दीजिए। उसके बाद कलर चेंज हो जाएगा, बगल में घंटी आएंगी, इस घंटी को टच करते ऑल इस नोटिफिकेशन को ऑन कर दीजिए ताकि आने वाला हर वीडियो आप सभी को समय समय पर यहाँ पर मिलता रहेगा। तो देखिए दोस्तों, सामान्य मुर्गी पालक भाइयों के लिए सबसे महत्वपूर्ण वीडियो कि देसी मुर्गी पालन के व्यवसाय में देसी मुर्गियों के लिए फीड के तौर पर आप 100% कीजिए यहाँ पर आटे का इस्तेमाल। यदि देसी मुर्गी पालन के व्यवसाय में देसी मुर्गियों के लिए फीड के तौर पर आप आटे का इस्तेमाल करते हो तो यकीन मानिए आपके देसी मुर्गी पालन के व्यवसाय में आपका शुद्ध मुनाफा यहाँ पर दुगना होगा।
फिर ऐसी परिस्थितियों में देसी मुर्गी पालन के व्यवसाय में देसी मुर्गियों के लिए फ़ीड के तौर पर आटे का इस्तेमाल क्यों करना है, कब करना है, कितना करना है, किस प्रकार से करना है, क्या सच में देसी मुर्गी पालन के व्यवसाय में देसी मुर्गियों के लिए फ़ीड के तौर पर आटे का इस्तेमाल करने से देसी मुर्गी पालन के व्यवसाय में हमारा मुनाफा दुगना हो सकता है? इस सवाल का भी सटीक जवाब पर यहाँ पर आपको दिए देता हूँ। तो दोस्तों, मैं आपको विस्तार से जवाब दूंगा, लेकिन उससे पहले आप सभी के लिए खुशखबर है कि हमने INDIAN MURGI PALAN के माध्यम से एक नया व्हाट्सअप ग्रुप बना दिया है। अगर आप इस व्हाट्सअप ग्रुप के साथ जुड़ना चाहते हैं तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में व्हाट्सअप ग्रुप की लिंक है, आइए लिंक को टच कर दिए और मुफ्त में हमारे व्हाट्सअप ग्रुप के साथ जुड़ जाइए। साथ ही साथ में दोस्तों, देसी मुर्गी पालन के इस व्यवसाय में आज तक आपको सिखाने वाला कोई नहीं था, दिखाने वाला कोई नहीं था, बताने वाला कोई नहीं था, समझाने वाला कोई नहीं था। लेकिन यहाँ से आगे INDIAN MURGI PALAN के माध्यम से सिखाएंगे हम, दिखाएंगे हम, समझाएंगे हम और सिखाएंगे हम। तो देखिए दोस्तों, उत्पादन से लेकर बिक्री तक INDIAN MURGI PALAN के माध्यम से हमने जो ऑनलाइन ट्रेनिंग शुरू की है उसके माध्यम से आपको एक एक बारीक जानकारी दी जाएगी, जिसके माध्यम से देसी मुर्गी पालन के इस व्यवसाय में अगर आप आ जाओगे तो दुनिया की कोई भी ताकत हमारे मार्गदर्शन में आपको इस व्यवसाय के माध्यम से लाखों का मुनाफा प्राप्त करने से वंचित नहीं कर पाएगी। तो ऐसी परिस्थितियों में फिर हम किस प्रकार से आपकी सहायता करते हैं, समझाते हैं। तो देखिए दोस्तों, देसी मुर्गी पालन के व्यवसाय में देसी मुर्गियां और जो चूज़े होते हैं इनका सबसे ज़्यादा जो खर्चा होता है फीड पर। तो हम क्या करते हैं दोस्तों, देसी मुर्गियों का, देसी मुर्गों का और देसी चूज़ों का फीड का खर्चा 80% तक कम करवाने में आपकी हेल्प करते हैं, मदद करते हैं। उसके बाद दोस्तों, सबसे महत्वपूर्ण बात क्या है कि मुर्गियों को और चूज़ों को सही और रखरखाव के लिए शेड चाहिए। तो शेड मॉडर्न तरीका किस प्रकार से बनाना है, शेड बनाते हुए कौन से बातों को ध्यान में रखना ज़रूरी है, और साथ ही साथ में मुर्गियों के लिए और चूज़ों के लिए कम से कम जमा पूंजी में, कम से कम लागत में, कम से कम जगह में शेड किस प्रकार से बनाना है और कम से कम जगह में ज़्यादा से ज़्यादा मुर्गे और ज़्यादा से ज़्यादा चूजे किस प्रकार से एडजस्ट हो सकेंगे, इसके बारे में सटीक जानकारी देकर आपको शेड उस प्रकार से बनाने में हेल्प की जाएगी। उसी के साथ साथ दोस्तों, दो देसी मुर्गियां हैं, देसी चूजे हैं, इन पर बीमारी ना आए इसलिए इनका टीकाकरण कब और किस प्रकार से करना है इसकी सटीक जानकारी आपको दी जाएगी। साथ ही साथ में दोस्तों, इनका टीकाकरण करने के साथ ही अगर कोई बीमारी आती है तो उस बीमारी को पहचान कर तत्काल प्रभाव से उस पर इलाज कौन सा करना है इसकी जानकारी दी जाती है, जिससे हमारे फार्म का मॉर्टेलिटी रेट दोस्तों 100% कम रहेगा। उसके बाद दोस्तों, दूसरी महत्वपूर्ण बात क्या है कि हैचरी, चूज़े निकालने वाली मशीन का इस्तेमाल करके ज़्यादा से ज़्यादा चूज़ों का प्रोडक्शन प्राप्त करना। जो हमारे पास चूज़े तैयार होंगे उनकी ब्रूडिंग, फीडिंग और वैक्सीनेशन किस प्रकार से करना है इसकी सटीक जानकारी आपको दी जाएगी, जिस माध्यम से वह चूज़ा बहुत आसानी से बड़ा हो जाएगा बहुत कम खर्चे में।
और आखिर में आपके पास तैयार होने वाली देसी मुर्गी, देसी मुर्गा, देसी अंडा, देसी चूजा, इसकी मार्केट कहाँ, कब और किस प्रकार से करें, इसके बारे में सटीक जानकारी दी जाएगी। इस प्रकार से दोस्तों उत्पादन से लेकर बिक्री तक जो आपको जानकारी मिलेगी उसके माध्यम से दुनिया की कोई भी ताकत हमारे साथ जुड़ने से, हमारे मार्गदर्शन में आपको लाखों का मुनाफा प्राप्त करने से वंचित नहीं कर पाएंगी। ऐसी परिस्थितियों में अगर आप देसी मुर्गी पालन का व्यवसाय करना चाहते हैं तो आज ही हमारे मार्गदर्शन के लिए आप दोस्तों हमारे ऑनलाइन ट्रेनिंग प्रोग्राम के साथ जुड़ सकते हो। जुड़ने के लिए कॉल कीजिए दोस्तों चौरासी इक्कीस बयासी बासठ बासठ पर। जैसे ही आपका कॉल आएगा दोस्तों फ़ोन उठाऊंगा मैं, उसके बाद विस्तार से आपको जानकारी दूंगा। उसके बाद रजिस्ट्रेशन के लिए व्हाट्सअप नंबर चौरासी इक्कीस बयासी बासठ बासठ पर आपको आपका पूरा नाम, पूरा पता, छः अंकों का पिन कोड, नहीं तो आधार कार्ड का अगला पिछला फोटो भिजवाना। इतना भेजने के साथ ही दोस्तों मैं आप सभी को मेरा फ़ोन पे गूगल पे नंबर बयासी पैंसठ जीरो अट्ठाईस चार साठ यानी eight two six five zero double eight four six zero भेजूंगा। तो इस नंबर पर आपको पाँच सौ रुपये भेजकर स्क्रीनशॉट भिजवाना है, यानी कि केवल पाँच सौ रुपये के मासिक शुल्क पर आपको उत्पादन से लेकर बिक्री तक पूरी जानकारी मिलेंगी, जिससे दुनिया की कोई भी ताकत हमारे मार्गदर्शन में आपको लाखों का मुनाफा प्राप्त करने से वंचित नहीं कर पाएगी। अगर आपको करना है देसी मुर्गी पालन और कमाना है लाखों का मुनाफा, तो आज ही INDIAN MURGI PALAN के ऑनलाइन ट्रेनिंग प्रोग्राम के साथ जुड़ जाइए। INDIAN MURGI PALAN के ऑनलाइन ट्रेनिंग प्रोग्राम के साथ जुड़ने के लिए दोस्तों संपर्क कीजिए तत्काल प्रभाव से यहाँ पर चौरासी इक्कीस बयासी बासठ बासठ पर। उसके बाद दोस्तों जो मुख्य आपने थंबनेल में देखा, टाइटल में देखा, यह बात की आप जानकारी लेते हैं कि देसी मुर्गी पालन के व्यवसाय में देसी मुर्गियों के लिए फीड के तौर पर अगर आप आटे का इस्तेमाल करते हैं तो सौ प्रतिशत देसी मुर्गी पालन के व्यवसाय में जो हमारी यहाँ पर मुर्गियाँ है उनके माध्यम से मिलने वाला शुद्ध मुनाफा दुगना हो सकता है। किस प्रकार से समझाता हूँ। पहली बात, क्या बारह माह हम आटा दे सकते हैं? हाँ दे सकते हैं, लेकिन बदल बदल के। बरसात और यहाँ पर सर्दियों के मौसम में आप गेहूं का आटा, मकाई का आटा और बाजरे का आटा दे सकते हैं क्योंकि ये गर्म होता है। और अगर आप देखें तो ज्वार का आटा आप जो है गर्मियों के धूप काले के सीज़न में अपना सकते हो और चावल के जो आटा होगा वो बारह माह इस्तेमाल कर सकते हो। देसी मुर्गी पालन के व्यवसाय में देसी मुर्गियों के लिए फीड के तौर पर आटे का इस्तेमाल करने से हमारा दुगना मुनाफा किस प्रकार से बढ़ता है समझाता हूँ। देखिए दोस्तों, आज गेहूं बाज़ार में खरीदने के लिए जाए तो पैंतीस रुपये किलो, ज्वार खरीदने के लिए जाए तो पैंतीस से चालीस रुपये किलो, मकाई पच्चीस से तीस रुपये किलो, चावल तीस से चालीस रुपये किलो और बाजरा भी पैंतीस से चालीस रुपये किलो। लेकिन उसी जगह पर हमारे अड़ोस पड़ोस में जो चक्कियाँ होती है उसके नीचे जो आटा बचा हुआ होता है वो पाँच रुपये किलो के भाव पर कहीं कहीं पर तो मुफ्त में मिल जाता है। इस आटे को खरीद कर लाना है दोस्तों। सोचिए दोस्तों, जहां पर पैंतीस चालीस रुपए में एक किलो यहां पर गेहूं, मकाई, ज्वार, बाजरा, चावल मिल रहा था, उसी जगह पाँच रुपए किलो पर अगर ये मिल रहा है तो आपका हर किलो के पीछे तीस रुपए का यहाँ पर जो है सेविंग हो रही है, यानी कि अस्सी प्रतिशत फीड का खर्चा बच रहा है। ठीक है, तो इसका मतलब है कि आपका 80 प्रतिशत खर्चा बचेगा, यानी कि आपका शुद्ध मुनाफा यहाँ पर बढ़ जाएगा। दूसरी सबसे महत्वपूर्ण बात, जब तक आपको देने का तरीका समझ में नहीं आएगा तब तक दिक्कत होगी। तो आपको 10 किलो समझो आपने आटा लाया, उसको साफ सुथरा करना है दोस्तों, और उस आटे में आपको 2 किलो सुक्कट को डालना है। जो मछली के छोटे छोटे पार्ट्स सूखे हुए रहते हैं उसको बारीक पीस कर डाल दीजिए। और उसके बाद दोस्तों जो आट अंडे के छिलके होते हैं एक किलो, उसको भी यहाँ पर डाल दीजिए बारीक करके। ये तेरह किलो का मिश्रण हो जाएगा। तो उसमें क्या करना है, सौ एम एल तक आपको खाद्य तेल डालना है, पाम तेल छोड़कर कौन सा भी। और उसके बाद दोस्तों आपको जितनी आवश्यकता है उतना पानी और जितनी आवश्यकता है उतना नमक उसमें डालना है, भिगोना है। और उसके बाद दोस्तों छोटे छोटे गोले बनाने हैं और मुर्गियों को देने हैं। प्रतिदिन आप आटे का इस्तेमाल हर मुर्गी के लिए 40 ग्राम कर सकते हो। आपके यहाँ पर 10 मुर्गियाँ होगी तो 400 ग्राम, 25 होगी तो 1 किलो, और आपके पास 100 मुर्गियाँ होगी तो आप 4 किलो तक दोस्तों प्रतिदिन यह आटा वेस्टेज दे सकते हो। मुझे बताइए कि 4 किलो फ़ीड 100 मुर्गियों को देने के लिए 40 रुपए के हिसाब से समझो 160 रुपये का खर्चा आता है। उसी जगह पर आटे का इस्तेमाल करेंगे तो 4 किलो आटे के लिए लगने वाला खर्चा 20 रुपये, यानी कि आपका यहाँ पर बचत का भाग जो होगा वो 140 रुपये का होगा। इस प्रकार से आप देखोगे तो 100 मुर्गियों के पीछे एक माह में आप 4200 और साल भर में देखोगे तो कम से कम दोस्तों आप 50 से 60 रुपये बचा पाओगे। तो ये छोटी छोटी बातें हो, होती है दोस्तों, जिसके माध्यम से दोस्तों आपका फीड का खर्चा कम होकर शुद्ध मुनाफा दुगना हो सकता है। तो देखिए दोस्तों, सबसे पहली बात कि 12 माह आप आटे का इस्तेमाल कर सकते हो। गर्मियों के मौसम में ज्वार का, बारिश के और सर्दियों के मौसम में आप गेहूं, बाजरा, मकाई इसका आटा इस्तेमाल कर सकते हो और 12 माह आप चावल का आटा इस्तेमाल कर सकते हो। देने का तरीका, 10 किलो आटे में आपको क्या करना है दोस्तों, 2 किलो सुक्कट, 1 किलो अंडे के छिलके को मिक्स करना है। 13 किलो में आपको दोस्तों 100 एम एल खाद्य तेल डालना है और उसमें ज़रूरत के जितना नमक और ज़रूरत जितनी है उतना पानी डालकर छोटा मिश्रण बनाकर 40 ग्राम प्रति मुर्गी आपको साल भर देना है। इस प्रकार से दोस्तों आपका एक तरफ फीड का खर्चा घटेगा तो दूसरी तरफ दोस्तों आपकी मुर्गियां यह आटा देने से उनका वजन बढ़ जाएगा। मुर्गियों का अंडों का उत्पादन भी आपको एवरेज दिखाई देगा, यानी कि उसमें कोई कटौती नहीं होगी। ये छोटी छोटी बातें होती है दोस्तों जिसका इस्तेमाल करने से आपकी मुर्गियों का बहुत फ़ायदा होगा। बरसात के मौसम में और सर्दियों के मौसम में मुर्गियों के शरीर में जो पानी का प्रतिशत बढ़ता है उसको घटाने के लिए भी आटा इस्तेमाल में आता है, जिससे मुर्गियों पर बीमारियों का जो डर है वह भी कम हो जाता है। तो इस प्रकार से देसी मुर्गी पालन के व्यवसाय में अगर फीड के तौर पर आप आटे का इस्तेमाल करोगे तो आपका जो यहाँ पर आपकी बचत होगी वो 80 प्रतिशत होगी दोस्तों, जिससे आपका शुद्ध मुनाफा दुगना हो जाएगा। तो इस प्रकार से ये छोटी छोटी जो जानकारी होती है दोस्तों मैं मेरे ऑनलाइन ट्रेनिंग प्रोग्राम में देता हूँ और ये जानकारी पा, पाकर मेरे साथ जुड़ा हुआ देसी मुर्गी पालक भाई आज लाखों का मुनाफा प्राप्त कर रहा है। अगर सच में आपको भी देसी मुर्गी पालन करना है, इस व्यवसाय के माध्यम से लाखों का मुनाफा प्राप्त करना है, तो आज ही आप हमारे INDIAN MURGI PALAN के ऑनलाइन ट्रेनिंग प्रोग्राम के साथ जुड़ सकते हैं। INDIAN MURGI PALAN के ऑनलाइन ट्रेनिंग प्रोग्राम के साथ जुड़ने के लिए कृपया आप एक काम कीजिए, यहाँ पर चौरासी इक्कीस बयासी बासठ बासठ पर कॉल कर दीजिए। जैसे ही कॉल करोगे दोस्तों, आपका कॉल मैं उठाऊंगा। उसके बाद व्हाट्सअप नंबर चौरासी इक्कीस बयासी बासठ बासठ पर आपको आपका पूरा नाम, पूरा पता, छः अंकों का पिन कोड, नहीं तो आधार कार्ड का अगला पिछला फोटो भिजवाना। इतनी जानकारी भेजने के साथ ही मैं आपको मेरा फ़ोन पे गूगल पे नंबर बयासी पैंसठ जीरो अट्ठाईस चार सौ साठ यानी eight two six five zero double eight four six zero भेजूंगा। इस पर पाँच सौ रुपये भेजकर स्क्रीन शॉट भिजवाना है। जैसे ही पाँच सौ रुपये भेजकर स्क्रीन शॉट भेजोगे दोस्तों, आपका रजिस्ट्रेशन हो जाएगा। रजिस्ट्रेशन के बाद दोस्तों उत्पादन से लेकर बिक्री तक आपको सटीक नॉलेज मिलेगा और इस नॉलेज की वजह से दोस्तों आपको लाखों का मुनाफा प्राप्त करने से कोई वंचित कर नहीं कर पाएगा। तो दोस्तों अगर आपको करना है देसी मुर्गी पालन और कमाना है लाखों का मुनाफा, तो आज ही INDIAN MURGI PALAN के ऑनलाइन ट्रेनिंग प्रोग्राम के साथ जुड़ जाइए। INDIAN MURGI PALAN के ऑनलाइन ट्रेनिंग प्रोग्राम के साथ जुड़ने के लिए कॉल कीजिए दोस्तों चौरासी इक्कीस बयासी बासठ बासठ पर। साथ ही में दोस्तों INDIAN MURGI PALAN के माध्यम से हमने नया व्हाट्सअप ग्रुप बना दिया। अगर इस व्हाट्सअप ग्रुप के साथ जुड़ना चाहते हैं, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में व्हाट्सअप ग्रुप की लिंक है, आइए लिंक को टच करें और मुफ्त में हमारे साथ जुड़ जाइए। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में मैंने आपको बताया कि देसी मुर्गी पालन के व्यवसाय में आप फीड के तौर पर यदि बारह माह आटे का इस्तेमाल करोगे तो आपका शुद्ध मुनाफा दुगना हो सकता है। तो दोस्तों इसके बारे में आपके मन में कोई सवाल होंगे तो लिखकर भेजिए, आने वाली वीडियो के माध्यम से आपको सोल्यूशन देता रहूँगा। दोस्तों पसंद आया होगा यह वीडियो तो ज़रूर लाइक कर दीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा किसान भाई और मुर्गी पालक भाइयों तक वीडियो पहुंचाने के लिए शेयर कर दीजिए। शेयर करने के लिए आप personal WhatsApp number, WhatsApp group, Telegram group, Facebook, Instagram, Snapchat, इन सोशल मीडिया के साधनों का इस्तेमाल करते हुए लिंक को शेयर कर दीजिए। और अगर आपका Subscribe करना रहा होगा तो आप सभी किसान भाई और मुर्गी पालक भाइयों से मैं हाथ जोड़कर अनुरोध करता हूं कि मुर्गी पालक भाई और किसान भाइयों, आप सभी को मैंने अपना माना है और आखिरी सांस तक आप सभी को अपना ही मानता रहूँगा। आप भी मुझे अपना और घर का सदस्य मानते चैनल को Subscribe कर लीजिए। चैनल को Subscribe करने के लिए इस वीडियो के दाएं तरफ निचली साइड में आ जाए, वहाँ पर आने के बाद दिखाई देने वाले लाल रंग के Subscribe के निशान को टच कर दीजिए। उसके बाद कलर चेंज हो जाएगा, बगल में घंटी आएंगे, इस घंटी को टच कर ऑल नोटिफिकेशन को ऑन कर दीजिए ताकि आने वाला हर वीडियो आप सभी को समय समय पर मिलता रहेगा। तो दोस्तों ऐसा ही एक नया वीडियो लेकर मैं आपका दोस्त उदय लाड आप सभी के चाहिए चैनल INDIAN MURGI PALAN पर आपको मिलता रहूँगा। तब तक के लिए मेरा हर किसान भाई और मुर्गी पालक भाई का आज के वीडियो में तहे दिल से बहुत बहुत आभार।